सौ करोड के अवैद खनन और मनी लॉंडरिंग मामले में जेल में बंद और फिलहाल रिम्स में इलाज रद पंकच मिश्रा का इलाज अब सेंट्रल इंस्टिटूट ओफ साइकेट्री यानि CIP में होगा पुलिस की निग्रानी में उन्हें रिम्स से CIP शिफ्ट कर दिया गया है वही CIP के निदेशक ने कहा कि इन्हें एक नशी के आदत लगी हुई है उन्होंने कहा कि इन्हें कुछ शारिरिक परिशानी थी जिसकी वज़ा से कुछ इंजेक्शन लेते रहे हैं इनका जो withdrawal symptoms होता है उसको हम लोग दुसरे दावा से कॉन्पूल करते हैं और दुसरा है उनका willpower motivation को बढ़ाया जाए और यह लिंक को समझाया जाए यह काफिया तक psychologically related है और तो फिर वो समझेंगे तो वो खुद भी कोशिस करेंगे या motivate होंगे जिसको छोडने के दिए अभी आप अगर उनको देखे होंगे या आपके किसीन एक्सपर्ट में देखा हो उनको अभी कि उनकी मानसिक स्थिती या मनोग स्थिती कैसी है क्या उपर इत्रा से fit है यह तो कहानी जा सकता है कि हमें लगा कि कुछ जिसको हम लोग anxiety बोलते है उसका लच्छन है बाकि पहुंच पाएंगे जिसको हम लोग बोलते हैं जिस सिंड्रोमा लेवल पर प्रॉब्लम है कि सिंटम्स लेवल पर है तो यह उसके बाद ही बता पाएंगे अभी तो preliminary है लेकिन बच्छित से लगा जहां थोड़ा सा anxiety या टेंस्परेशन का सिंटम्स है गौरतलब है कि रिम्स में अलग-अलग विभागू के डॉक्टर उनका इलाज कर रहे थे इसी बीच साइकेट्रिस ने उनकी काउंसलिंग भी की इसके बाद उनका इलाज भी शुरू किया गया कुछ दिनों के बाद उन्हें इलाज के लिए CIP ले जाने की सलहा देते नहीं जमे हुए थे लेकिन अब उन्हें CIP में भरती कराया गया जहां अब पंकच मिश्रा का इलाज चलेगा राची से आजुतो सिनहा के रिपोर्ट हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद